हलो सुपर इंवेस्टर्स बात करेंगे एक हैसे स्टॉक के बारे में जो की काफी गिर चुका था और इसमें हमारे एक सुपर इंवेस्टर है सबसे बड़े भारत के जो की स्मॉल कैप में ही इंवेस्ट करते से जादा ऐसे सुपर इंवेस्टर ने इसमें 2 करोड़ 20 लाग के शेर्स दिये है जो कि 2,80,000 शेर्स दिये है फ्रेंड्स ये सुपर इंवेस्टर्स लोग काफी स्टेडी करके potential देखके invest करते है और उन्होंने कल के दीन ही पर्चेस किये जब कि ये शेर पूरे बॉटम पे था जब उन्होंने बल्क डील में इसको बाय कर लिया ओपन मार्केट से तो इस कंपनी के वारे में जानेंगे जो कि हो सकता है आने वारे दिनों में अब इस शेर के बारे में बात करेंगे ये कंपनी टैलकम कोटेड एंड सिलिकॉम कोटेड हिट रेजिस्टंट रबर्स एंड उसके रबर के थेड्स बनाती है ये इंडिया की लार्जेस्ट मैनुफैक्चरर है इस सेटर की इसलिए में इसको कहता हो मॉनोपॉली क्यूंकि इससे बड़ा मैनुफैक्चरर पर इंडिया में नहीं है ये केरला बेस्ट कंपनी है और जानते आप केरला में रबर सबसे जाएदा पोडियूस होता है पर ये भारत में ये कंपनी का जो क्लाइंट बेस है इंडिया के अलावा यूरोप और अमेरिका में भी है कंपनी और debt free है इसका आज का closing था 85 रूपीज और 52 भी खाय था 130 रूपीज P है 10 का and EPS है 7.70 का जो कि बहुत अच्छा EPS है अभी भी 85 रूपीज में मिल रहा है काफी कम रेट में इस है मिल रहा है debt to equity ratio है zero company पे एक पैसे का भी debt नहीं है प्रोमोंटर होल्डिंग के 57 पर्टसेंट एफाई डी आय का होल्डिंग नहीं है पर प्रोमोंटर होल्डिंग अच्छा कासा है इसके quarterism की बात करेंगे profit की बात करेंगे तो मुझे वाट्सेप कर सकते है 954585000 चार्जेसे 500 उपीज और आपके पोर्टसेप करेंगे चार्जेस तो आप मुझे वाट्सेप करके पूछ सकते है काफी लोग मुझे रिक्वेस्ट करते है डेली में आप व्यू करता हूं रिव्यू तो तुरह टाइम मिला सकता है पॉफिड था 12 करोड़ मार्स 22 में था 11 करोड़ और जूब 22 में भी आया 11 करोड़ कंपनी लगातार पॉफिट मेकिंग है और फंडामेटली साउंड है तो इस कंपनी के बारे में स्टैडी करके आप इन्मेस कर सकते है जिसमें सूपर इन्वेस्टर पूरिंजू वेडी य झाल झाल झाल